लखनऊ से अब खबर, जहां यजदान बिल्डर्स मामले पर आज एलडीए वीसी फैसला लेंगे। जहां मामले में अदालत के आदेश के बाद एलडीए वीसी फैसला लेंगे, जहां यजदान बिल्डर्स पर कार्रवाई होगी या नहीं, इस पर आज फैसला होगा। तो देखिए, कई लोगों की जो पूरी जिंदगी भर की कमाई है वो लगी हुई है दांव पर, और ऐसे में आज इस पूरे मामले पर कहीं ना कहीं फैसला सामने आएगा। यजदान बिल्डर्स पर कार्रवाई होती है या नहीं, ये देखना होगा। और इसी पर सभी की नजरें यूं भी हैं, क्योंकि कई लोगों की जो पूरी इन्वेस्टमेंट है पूरी जिंदगी भर की वो दांव पर लगी हुई है, और ऐसे में कैसे उनको राहत दी जाती है प्रशासन की तरफ से, इसका इंतजार वो कर रहे हैं। मामले में अदालत के आदेश के बाद एलडीए वीसी फैसला लेगा और अदालत की तरफ से क्या कहा जाता है ये देखना होगा। फिलहाल यजदान बिल्डर्स मामले पर आज एलडीए वीसी फैसला लेंगे और बेहद ही ज्यादा महत्वपूर्ण ये फैसला, जहां मामले में अदालत के आदेश के बाद एलडीए वीसी आगे का फैसला लेंगे। यजदान बिल्डर्स पर कार्रवाई होगी या नहीं, इस पर भी फैसला होगा। तो देखिए किस तरीके से बिल्डर की मनमानी की वजह से कई लोगों को परेशानी उठानी पड़ी है। अब ऐसे में कैसे राहत मिलती है प्रशासन की तरफ, लोगों को इसका इंतजार है। अपडेट लेते हैं, हमारे संवाददाता अश्विनी द्विवेदी हमारे साथ जुड़ गए हैं। अश्विनी, क्या जानकारी, देखिए यजदान बिल्डर्स पर कार्रवाई होती है या नहीं, इसी का इंतजार किया जा रहा है। साथ ही साथ वो लोग राहत तक रहे हैं जिन्होंने अपने पूरी जिंदगी भर की कमाई लगाई हुई है।
आ, बिल्कुल आपको स्पष्ट कर दूं, यजदान बिल्डर को लेकर के आज जो आ, आ, बिल्डिंग पर कार्रवाई का चल रहा है उसको लेकर के आ, फैसला जो है कोर्ट करेगा, ना कि एलडीए वीसी करेंगे, क्योंकि एलडीए वीसी के पास अब आज फैसला लेने का अधिकार एक तरीके से खत्म हो चुका है, क्योंकि अब तो कार्रवाई का दौर ही शुरू होगा।
हम्म
आ, ऐसे में कोर्ट के समक्ष जो साक्ष्य प्रस्तुत किए गए थे यजदान बिल्डर की ओर से कोर्ट गए गए थे, कोर्ट ने उनकी रिट याचिका स्वीकार नहीं की और आ, उसके बाद एक जो बायर्स था उसने सिविल कोर्ट का आ, जो रास्ता अख्तियार किया था और सिविल कोर्ट से उसको अधोलिखित जो है आदेश की कॉपी मिली थी। आमतौर पर होता है कि कोई स्टे ऑर्डर मिलता है अगर कोर्ट से तो सीधे विभाग को जाता है, जबकि इस मामले में जो बायर्स था उसको दिया गया और उससे कहा गया आप जाकर के उसको सबमिट करिए, जिसमें जब वो सबमिट करने अगर जाएंगे भी तो थोड़ा सा मुश्किल होगा, क्योंकि एक और एलडीए पर सवाल उठ रहे, तो ऐसे में एलडीए चाहेगा जल्द से जल्द कार्रवाई करके इस बिल्डिंग को नस्त नाबूद किया जाए।
हम्म हम्म
हालांकि कोर्ट ने आज जो है एलडीए से पूछा था कि आठ साल के दौरान ये बिल्डिंग बनने दौरान कौन कौन से अधिकारी थे जिनकी वजह से बिल्डिंग बनकर तैयार हुई। हालांकि सबसे बड़ा सवाल तो एलडीए पर भी उठता है कि आखिर आठ सालों तक काम चलता रहा, एक बिल्डिंग को बनती रही और एलडीए ने उसकी सुध तक नहीं ली, और जब लोगों ने गाड़ी कमाई उस बिल्डिंग में लगा दी तब उसके बाद बिल्डिंग को ध्वस्तीकरण का कार्यक्रम शुरू किया गया। हालांकि अक्सर देखा जाता है लखनऊ हो या किसी अन्य प्रदेश के किसी अन्य जिले की बात करें, इस तरीके से जो अवैध निर्माण होते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं बिल्डर जो होता है और जो हो विभाग होता है वो उसकी मिलीभगत होती है। लखनऊ में तमाम ऐसी बिल्डिंगें तैयार बनके तैयार होती है, बिक जाती हैं, जिसमें एलडीए के कर्म अधिकारी और कर्मचारी साथ ही साथ बिल्डर की मिलीभगत से वो तैयार होती है।
हम्म।
निश्चित तौर पर जब जब तक उनकी भनक नहीं लगती है वो बनकर तैयार होकर बिक भी जाती है।
हम्म।
लेकिन कई बार ऐसा होता है कि वो बन रही होती है, उस दौरान उनकी जानकारी हो जाती लोगों को और कहीं ना कहीं उसका एक तरीके से उसकी शिकायत हो जाती है।
हम्म।
उसके बाद कहीं ना कहीं एलडीए को इसका संज्ञान लेना पड़ता है और एक नोटिस का खेल एलडीए के हमेशा खेलती रहती है। अगर कोई अवैध बिल्डिंग बन रही है तो निश्चित तौर पर अपने आप को बचाने के लिए नोटिस काटी जाती है और नोटिस काट के वहीं कागजों में जब्त कर दी जाती है, जिस ना तो कोर्ट नोटिस जो होती है जो संबंधित बिल्डर होता है उस तक पहुंचाई जाती है, जिससे दोनों मिलकर बिल्डर और अधिकारी मिलकर एक भ्रष्टाचार की मात तैयार करते हैं, जिसमें आम जनता का पैसा जब लगता है, आम जनता उसे खरीदती है, उसके बाद इस तरह के फैसले आते हैं।
हम्म। हम्म।
निश्चित तौर पर आज का दिन जो बायर्स के लिए काफी महत्वपूर्ण है, कोर्ट आगे क्या करता है इस पर सबकी निगाहें होंगी।
हम्म।
अगर कोर्ट कोई राहत देता है तो निश्चित तौर पर बायर्स को राहत।
बिल्कुल, और कोर्ट के फैसले का ही देखिए अश्विनी इंतजार किया जा रहा है कि कोर्ट आखिर क्या आदेश देता है और उसके आधार पर कार्रवाई क्या होती है, इस पर नजर रहेगी।